जैसरी माकाल जैमाता की वसीकरणी स्पेसलिष्ट भक्तिकावच यूटूब चैनल में आप सभी का हरदिक स्वागत है आज मैं आपको सबसे खतरनाक कामाख्या वसीकरण मंत्र बताऊंगा इस वसीकरण मंत्र से आपको तुरंथ चमतकार देखने को मिलेगा जिहां सोने से पहले 65 बार ये मंत्र बोल दें प्रेमी प्रेमी का पती पत्नी खूद चल करके आपके पैरों पे होंगी आपका हर बात मानेगी यदि आपका कल के डेट में डाइवोस होने वाला है तो अगर आज के डेट में इस मंत्र को इस वशीकरन का माख्या वशीकरन मंत्र को अगर उस प्राणी के नाम से जो आपको डाइवोस देने वाला है चाहे हो आपका पती हो पतनी हो 24 घंटे के अंदर में आपका डाइवोस रुक जाएगा ये मैं चैलेंज के साथ कह सकता हूँ क्यूंकि इस वशीकरन से 140 में से 135 लोगों का काम बना है आने वाले दिन में उनका फीडबेक लाइब प्रूव वीडियो मैं डालूंगा अगर आप किसी को सच्चे मन से चाहते हैं सच्चे मन से उसे शादी करना चाहते हैं चाहे हो आपका प्यार हो प्रेमी हो प्रेमिका हो एक्स गल्फरेंट एक्स बॉइफरेंट हो यदि आपके मन में उसके लिए प्रेम है सच्चा प्रेम है साधी करने वाला प्रेम है तो आप इस वशीकरन को सुने, इस विदी को सुने और एक बार अपने लाइफ में अवश्य करें, यदि आपका ब्रेक अप हो गया है, यदि पती पतनी के बीच में लड़ाई जगड़ा अनबन हो रही है, डाइवोस होने वाला है, तो ये खास वीडियो सिर्फ आप के लिए है अगर आप किसी और मनसा से आप इस वीडियो को देख रहे हैं, तो किरपे वीडियो को ना देखें, अगर सच्चे मन से अगर किसी को पाना चाते हैं, जीवन भर के लिए उसे अपने वश में करना चाते हैं, उसे शादे करना चाते हैं, उसका साथ निभाना चाते हैं, तो इस वीडियो को देखिए और इस वीडियो को अपने जीवन में एक बार जरूर कीजिए आपको 24 घंटे के अंदर में फायदा देखने को मिलेगा चमतकार आपके आँखों के सामने होगा इस वीडियो को जादा से जादा लाइक और शेयर करें यदि आप हमारे चैनल पर बिल्कुल नहीं हैं तो वसी करनी स्पेशलिष्ट भक्तिक और यूट्यूब चैनल को जरू सब्सक्राइब करें बेल आइकन को दबा कर नोटिफिकेशन को ओल करें ताकि आने वाले सब भी वीडियो आपके पास पहुंसती रहें और आप इसका लाब उठा सकें तो चलिए ज़्यादा समय ना गवा करके आपको इसकी विधी बताता हूँ मित्रो आप जिसे मन से चाहते हैं जिसे शादी करना चाहते हैं अगर अपना डाइवोस रुकवाना चाहते हैं अपने पती को पतनी को वापस अपने जीवन में लाना चाहते हैं यदि पतनी मायके जाके बैठ गई है पती आपको छोड़ने के लिए तैयार है तो आप इस वशीकरन को करें प्रेमी प्रेमिका आपको ब्लॉक कर दी है तो ये खास वशीकरन को करें इस वशीकरन को आप सनीवार मंगलवार या ब्रस्पतिवार के दिन या आमावश्या या पुर्निमा या एकादसी के दिन रात में करें संध्या छे से लेके रात दो के बीच में एकांत कमरे में बैठें खाली जगह पे बैठें जहां पे आपको कोई रोके नहीं टोके नहीं पुर्वा दिसा या उत्तर दिसा की और मुख करके बैठें लाल रंग का आसन बिचालें लाल रंग का कपड़ा पहनें परफ्यूम लगाएं या इत्तर लगाएं कोशिस करें कि अपने सरीर में इत्तर लगाएं और अपने सामने मा कामाख्या देवी का एक तस्वीर रखे एक फोटो रखे, एक छवी रखे, थोड़ा सा फल चड़ाएं, मीठा चड़ाएं, दो अगर बत्ती जलाएं, घी का दीपक, चमेली का दीपक या सरसो तेल का दीपक अवश्य जलाएं और आप जिसे अपने वश में करना चाहते हैं उसके बारे में सोचे उसका फोटो देखिए और ध्यान रहे उस दिन आपको मांस मचली मदिरा बिलकुल भी नहीं खाना है तिरिप उसी दिन नहीं खाना है फोटो देखे आप जिसे वश में करना चाहते हैं उसके बारे में बिल्कुल भी नहीं है ये मंत्र जब जाब करेंगे तो कुछ नकुछ आपको महसूस होगी लेकिन आपको बिल्कुल भी डरना नहीं है मंत्र को पूरा करना ही करना है इस मंत्र को सिर्फ 65 बार आपको बोलना है मंत्र बापके सामने रखने जारों ये बहुत ही खतरनाक सक्ति साली वशीकरन मंत्र है मंत्र बाप के सामने ये रहा मंत्र एक बार फिर से बताऊंगा किरपे ध्यान से सुनिये बहुत ही अद्बुत मंत्र है ये इस अद्बुत खतरनाक कामाखे वशीकरन मंत्र में जहाँ पर अमुक सब्द है वहाँ पर आप जिसे वश में करना चाहते हैं या करना चाहते हैं उसका नाम लीजे और फिर से उसके बारे में सोचिए उसका फोटो देखिए और कामाख्या देवि को परणाम कीजे और वहां से जाकर के आपको डारेक्ट बिस्तर पे सो जाना है कुछ मुबाइल उबाईल टीपना नहीं है कुछ दूसरे चीज नहीं सोचना है कुछ आपको करना नहीं है डायरेक्ट आपको अपने पार्टनर के बारे में सोचते हुए सो जाना है 24 घंटे के अंदर में चमतकार आपको देखने को मिलेगा अगर आपको वो ब्लॉक की है ब्लॉक किया है तो आपको अन्ब्लॉक कर देगा उसी रात में उसका फोन, कॉल, मैसेज आना चालू हो जाएगा यदि आपका डाइवोस होने वाला है तो दूसरे दिन ही डाइवोस रुक जाएगा आपका पती, आपका पत्नी आपके साथ जीवन निभाना चाहेगी जीवन भर के लिए आपका साथ देना चाहेगी, आपको बहुत प्यार करेगी रूठा प्रेमी आपके पास आएगा, यदि आपका प्यार, आपका पती देश विदेश में सौधी दुबई में जाके बैट गया है तो वो खुद चल करके आपको फोन करेगा, चमतकार आपको देखने को मिलेगा मन से कीजिए, गलत काम के लिए बिल्कुल भी इसका परयोग ना करें नहीं तो इसका दूस प्रणाम काफी भुगतना पड़ेगा आपको मन से कीजिए, सचे प्यार को पाने के लिए कीजिए और आपका पार्टनर मिल जाने के बाद, डाइवोस रुख जाने के बाद, प्यार के साथ साधी हो जाने के बाद अपने पती के साथ, पतनी के साथ, साधी होने के बाद, पती के साथ या पतनी के साथ कामाख्या सक्ति पीट आपको आना है माता रानी का दर्शन करना है और वहां से सुन्दूर उठा करके अपने पत्नी के उपर में यगर आप कोई लेडीज हैं तो आप अपने पती के हाथों से अपने मांग में सिंदूर अवश्य भरवाएं कामाख्या देवी का शिंदूर अपने माते पे अवश्य लगाएं तो कामाख्या देवी को परसाद अवश्य चढ़ाएं और मा को धन्यवाद कहें ये आपको अवश्य करना होगा नहीं तो आपका काम सारा बिगड़ जाएगा तो मन से कीजिए सचे प्यार को पाने के लिए कीजिए आपको काफी फायदा देखने को मिलेगा यदि आपके जीवन में कोई समस्या कोई परिशानी है तो बिलकुल भी परिशान मत हुए आप अपनी समस्या अपनी परिशानी लिख के चाह बोलके हमें वाटस अप कीजिए हमारे तरफ से आपकी पूरी साहता की जाएगी हमारे यहाँ पे सारा चीश गुपत रहता है और मन से सरधा से आप हमें CanTag कीजे आपकी पूरी साहता की जाएगी अब हमें इजाज़त दीजिए फिर मिलेंगे अगले एक नए वेडियो में तब तक कि लिए आप सोभी खुस रहें अच्छे सरे प्रेम सरे मिल कर अपना ख्याल रखें जैसरी माकाल जै माता की मित्रो